औस्ट्रेलिया के पूर्फ कप्तान रिकी पॉंटिंग की अचानत तबियत दिगडी पॉंटिंग को पड़ा है दिल का दोरा चैनल 7 पर कमेंटरी करते वक्त हुआ पॉंटिंग के साथ ये बड़ा हादसा पॉर्फ उस्ट्रेलिया वेस्टेंडीस के बीच चल रहे पहले टेस्ट मैच के दोरान बिगडी तबियत पूर्फ उस्ट्रेलिया कप्तान को पर्फ उस्ट्रेलिया के अस्पताल में भरती कराया गया है अभी पॉंटिंग की हालत जो है उस थिर बताई जा रही है इन दिनो रिक्की पॉंटिंग उस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीस के बीच में चल रहे सीरीज के पहले टेस्ट मैच में कमेंटरी कर रहे हैं और खेल के तीसरे दिन के दौरान लंच सेशन के बाद ये खबर सामने आई कि रिक्की पॉंटिंग की तबिये थोड़ी से बिगड़ गई जिसके बाद ये खबर सामने आती है कि उन्हें दिल का दौरा पड़ा है और आने वाले बाकी दिन में वो कमेंटरी नहीं करेंगे इसी बीच आपको साथी में बता दिया जाए रिक्की पॉंटिंग ऑस्ट्रेलिया के सबसे सफल कप्तानों में सेक रहे हैं और इन दिनों रिक्की पॉंटिंग जुड़े हुए हैं आई पील के साथ दिल्ली कैपिटल्स के टीम में बतौर हेड कोच और यहीं पर दिल्ली कैपिटल्स के हेड कोच और आस्ट्रेलिया के पूर्फ कप्तान रिक्की पॉंटिंग को दिल का दौरा पड़ा है और आने वाले कुछ दिनों में रिक्की पॉंटिंग को भारत भी आना है जहां पर 23 दिसंबर को होने वाली आईपियल आउक्शन में दिल्ली कैपिटल्स के टेबल पर हमें बैठे हुए नजर आने वाले हैं रिक्की पॉंटिंग यां फिर नहीं